तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग एकदम डीपली समझने वाले हैं कि Adab kise kahte hai और Adab ki pahchan kaise करें, क्योंकि आजकल ऐसा हो रहा है ना कि लोग जो है ज़्यादातर अदब को पढ़ रहे हैं। अदब को पढ़ने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ते चली जा रही है, लेकिन अदब को समझने वाले लोगों की संख्या उसी तरह लगातार घटते चली जा रही है। तो क्या है अदब, Adab ki pahchan कैसे करेंगे, क्या कोई भी लिखा हुआ चीज़ अदब कहलाएगा? ये सभी टॉपिक का, इस सभी पॉइंट के ऊपर आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। यानी कि आज का ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप लोग स्टूडेंट हैं, 10th class की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोगों के लिए तो ये पढ़ना ज़रूरी ही है, लेकिन अगर आप स्टूडेंट नहीं हैं, बस इसी तरह मेरे वीडियो को देख रहे हैं, तो भी आप लोगों के लिए ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए अंत तक आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को तो पता चल ही गया होगा कि 10th class के उर्दू का ये चैप्टर नंबर 8 है। नाम क्या है? Adab ki pahchan। चैप्टर का टाइटल देखकर ही, पढ़कर ही आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इस चैप्टर में बताया क्या जा रहा है कि Adab ki pahchan कैसे करे इंसान। याद रखिएगा ये जो चैप्टर है ये एक मजमून यानी कि निबंध है जो कि अदब के पहचान के ऊपर लिखा गया है, ठीक है, कि Adab ki pahchan कैसे करें, इस पर मजमून लिखा गया है, ठीक। और लिखने वाले कौन है? मजमून निगार यानी कि इस चैप्टर के लेखक मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। तो सबसे पहले हम लोग डॉक्टर अब्दुल मुग़नी के बारे में सारा डिटेल्स पढ़ेंगे जो कि आप लोग के बुक में दिया गया है। उसके बाद से मैं आप लोगों को ये चैप्टर एकदम स्टार्ट करूंगी और बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे कि आखिर हम Adab ki pahchan कैसे करें। क्या कोई भी लिखा हुआ चीज़ अदब कहलाएगा? क्या अखबार अदब है? क्या फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का जो बुक होता है वो भी अदब है? ये सारी चीज़ें, मतलब इन सभी टॉपिक के ऊपर आज के इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले डॉक्टर अब्दुल मुग़नी के बारे में समझते हैं। और हाँ, वीडियो को अभी कभी आप लोग शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा और वीडियो को लाइक कर देना है, ठीक है। चलिए, डॉक्टर अब्दुल मुग़नी की पैदाइश हुई थी 1934 ईस्वी में ज़िला औरंगाबाद, जो कि बिहार में है, यानी कि बिहार के ज़िला औरंगाबाद में 1934 ईस्वी में डॉक्टर अब्दुल मुग़नी की पैदाइश हुई, ठीक है। वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मौलाना अब्दुल रऊफ़ और इब्तदाई तालीम घर पर ही मिली इनको, यानी कि जो शुरुआती शिक्षा होती है वो घर पर ही ये हासिल किए और आगे की तालीम के लिए ये मदरसा शमसुल हुदा में दाखिला लिए। शुरुआती शिक्षा तो इनको घर पर ही मिली, अब आगे की शिक्षा के लिए यानी आगे की पढ़ाई लिखाई के लिए वो मदरसा शमसुल हुदा में एडमिशन ले लिए और उस मदरसे से ही इन्होंने आलिम तक पढ़ाई की। मतलब इनकी पढ़ाई कहाँ तक है? आलिम तक। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि डॉक्टर अब्दुल मुग़नी की जो है ना तालीम कहाँ तक हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा आलिम तक, उसको टिक कर देना है, ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछे तो। और मदरसा की मतलब तालीम के साथ साथ ये अंग्रेज़ी में भी एमए किए थे, मतलब आलिम तक तो उर्दू में पढ़ाई किए थे, लेकिन इंग्लिश में भी इन्होंने एमए किया था और पटना यूनिवर्सिटी के पटना कॉलेज में इंग्लिश यानी कि अंग्रेज़ी के लेक्चरर के तौर पर मुलाजमत मिल गई इनको। पटना यूनिवर्सिटी के पटना कॉलेज में अंग्रेज़ी के लेक्चरर के तौर पर इनको जॉब मिल गया और बाद में उनका तबादला जो है ना बीएन कॉलेज में हो गया। पहले पटना कॉलेज में ये इंग्लिश के लेक्चरर थे, उसके बाद से इनका तबादला हो गया, ट्रांसफ़र हो गए बीएन कॉलेज में। ठीक है, बात कर लें इनकी कुछ तनकीदी तसानीफ़ की। तनकीद का मतलब मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ, खरे खोटे की पहचान करना, हिंदी में कहते हैं तनकीद को आलोचना। ठीक है, मतलब क्या सही है, कोई राइटर कुछ भी लिखा हुआ है उसके मतलब कोई मान लीजिए कोई लेखक है, वो कहानी लिखा है, निबंध लिखा है या फिर नज़्म लिखा है, कुछ भी लिखा है, तो उसमें क्या सही है और क्या गलत है, उसमें क्या खूबी है और क्या कमी है, इसको लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। तनकीद आलोचना का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आलोचना ही करो, मतलब कि सिर्फ बुराई ही बताओ, नहीं, आलोचना का मतलब होता है बुराई और अच्छाई दोनों बताओ। ठीक है, तो तनकीदी तसानीफ़ यानी कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है ना, ये तनकीद भी लिखा करते थे, जैसे कि तनकीद का नाम दिया गया है आप लोगों के बुक में, जादू एतदाल, नुक्ता नज़र, मयार व अक़दार, तश्कील जदीद और इकबाल और आलमी अदब वगैरह वगैरह, इनकी ढेर सारी तनकीदी तसानीफ़ है, मतलब ढेर सारे ये तनकीद लिखे हैं। इंतकाल इनका हो गया था पाँच सितंबर दो हज़ार छः ईस्वी को पटना में ही, याद रखना है कहाँ पर, तो पटना में। तो ये हो गया डॉक्टर अब्दुल मुगनी के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों के बुक में दिया गया था, सारा डिटेल्स मैं आप लोगों को इनके बारे में बता दी। ठीक, अब चलिए हम लोग समझते हैं इस चैप्टर को, Adab ki pahchan नाम का जो चैप्टर है, एकदम स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को बताती हूँ। पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए हम लोग समझते हैं Adab ki pahchan नाम का ये जो चैप्टर है, एकदम स्टार्टिंग से मैं आप लोग को बताती हूँ। सबसे पहले तो हम लोग समझेंगे कि Adab kise kahte hai, उसके बाद हम लोग समझेंगे कि Adab ki pahchan कैसे करें इंसान, मतलब हम लोग Adab ki pahchan कैसे करें। अदब को सबसे पहले समझिए। अदब को हिंदी में कहते हैं साहित्य, इंग्लिश में कहते हैं लिटरेचर। अदब जो है ना वो अरबी ज़बान यानी कि अरबी भाषा का लफ्ज़ है और अदब को दो मानी में इस्तेमाल किया जाता है। पहला ये कि दूसरों को इज़्ज़त और एहतराम देने के लिए अदब का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब अगर आप लोग के घर कोई मेहमान आया तो आपको ये अदब सिखाया गया है कि अगर आपके घर मेहमान आता है तो आप मेहमानों को बैठाएं, उसको नाश्ता पानी वगैरह पूछें और मेहमान नवाजी करें। ऐसा तो थोड़ा ना हो सकता है कि आपके घर कोई मेहमान आया और आप उसको डांट कर भगा दिए, चलो जाओ मेरे घर क्यों आए हो, दूसरा द्वार देखो, दूसरा दरवाज़ा देखो। या फिर आपके घर मेहमान आया, नाश्ता पानी वगैरह दिया गया है तो मेहमान के खाने से पहले ही आप लोग ठूस ठूस कर खाने लगे। ऐसा तो आप लोग नहीं करते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि हाँ अदब, तहज़ीब आप लोगों को पता है। तो एक तो अदब को इस रूप में इस्तेमाल किया जाता है, मतलब दूसरों की इज़्ज़त और एहतराम के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
और दूसरा ये कि इंसानी ख़यालात और एहसासात को लफ्ज़ों के ज़रिए लिख कर बयान कर देना ही अदब कहलाता है। मतलब उर्दू भाषा को सीखने के लिए, जानने के लिए और समझने के लिए जो उर्दू हम लोग पढ़ते हैं ना, उर्दू की किताबों को पढ़ते हैं, उसी को कहते हैं हम लोग उर्दू अदब, यानी कि उर्दू साहित्य। अब यहाँ पर ध्यान से सुनिए, इस दुनिया में जितनी भी अलग अलग सब्जेक्ट की किताबें हैं, अलग अलग विषय की, जैसे कि फ़िज़िक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गया, हिस्ट्री हो गया, जियोग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, मैथ हो गया, तो जो अलग अलग विषय की किताबें हैं, तो क्या उन अलग अलग विषय, अलग अलग सब्जेक्ट की किताबों को आप लोग उन्हीं की भाषा में पढ़ते हैं? क्या फ़िज़िक्स को फ़िज़िक्स की भाषा में पढ़ते हैं, केमिस्ट्री को केमिस्ट्री की भाषा में पढ़ते हैं, बायोलॉजी को बायोलॉजी की भाषा में पढ़ते हैं? जी नहीं, इन सभी किताबों को आप किसी ना किसी एक भाषा के आधार पर पढ़ते हैं। या तो आप हिंदी भाषा, हिंदी लैंग्वेज के आधार पर पढ़ेंगे, यानी कि हिंदी लैंग्वेज में पढ़ेंगे, नहीं तो उर्दू लैंग्वेज में पढ़ेंगे, नहीं तो संस्कृत, नहीं तो अरबी, नहीं तो फ़ारसी, नहीं तो तुर्की। मतलब इस दुनिया में जितनी भी अलग अलग सब्जेक्ट की किताबें हैं, उन सभी किताबों को आप किसी न किसी एक भाषा के आधार पर पढ़ते हैं और वो भाषा आप लोगों को तभी समझ में आएगी जब आप उस भाषा के अदब को पढ़े हो। मान लीजिए आप फ़िज़िक्स का किताब उठा लीजिए, फ़िज़िक्स को अगर आप लोग उर्दू की भाषा में पढ़ने लगे, फ़िज़िक्स की किताब को अगर आप लोग उर्दू की भाषा में पढ़ने लगे तो उर्दू भाषा आप लोग को तभी समझ में आएगी जब आप उर्दू के अदब को पढ़े हो। मतलब किसी भी भाषा को जानने, समझने और सीखने के लिए जो उस भाषा की किताबों को पढ़ते हैं ना, उन्हीं किताबों को कहते हैं हम लोग अदब। अगर उर्दू भाषा को सीखने, समझने और जानने के लिए उर्दू की किताबों को पढ़ रहे हैं तो वो उर्दू अदब हो जाएगा। हिंदी भाषा को सीखने, समझने और जानने के लिए जो हिंदी की किताबों को आप लोग पढ़ेंगे तो वो हो जाएगा हिंदी अदब, यानी कि हिंदी का साहित्य। मान लीजिए आप लोग मैथ जो है हिंदी में पढ़ रहे हैं, हिंदी भाषा में पढ़ रहे हैं, तो हिंदी भाषा आप लोग को तभी समझ में आएगी जब आप हिंदी अदब को पढ़े हो, यानी कि हिंदी के साहित्य को पढ़े हो। तो हिंदी भाषा को समझने सीखने के लिए जो आप लोग किताबों को पढ़ते हैं वो क्या कहलाएगा? वो हिंदी साहित्य यानी कि हिंदी अदब कहलाएगा। इसी तरह हर लैंग्वेज में होगा, मतलब हर लैंग्वेज का अपना एक अदब होता है। उर्दू का अपना एक अदब, हिंदी का अपना एक अदब, ठीक है। हिंदी भाषा को सीखने के लिए अलग मतलब जो है नियम और कानून है, आप लोग उसके अलग किताबों को पढ़ेंगे। उर्दू की अदब अलग होती है, फ़ारसी की अदब अलग, फ़ारसी अदब अलग, तुर्की अदब अलग, ठीक है ना, अंग्रेज़ी अदब अलग। तो हर एक भाषा की अदब होती है जिसको समझने के बाद, पढ़ लेने के बाद हम उस भाषा को सीख पाते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि अदब किसे कहते हैं। अब बात आती है, क्या कोई भी लिखा हुआ चीज़ अदब कहलाएगा? मतलब क्या अखबार जो है उसको आप लोग अदब कहेंगे? न्यूज़ यानी कि खबरें छपी रहती हैं अखबारों में, तो क्या अखबार अदब कहलाएगा?
तो इसका जवाब होगा जी नहीं। हो भी सकता है अगर अदब के कायदे कानून को फॉलो करते हुए लिखा जाए तब उसको अदब के ज़ुमरे में रखा जा सकता है। मतलब ये कि अदब में जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, अदब में जो चीज़ें रहनी चाहिए, अदब के जो नियम और कानून होते हैं, अगर उसको फॉलो करके कुछ भी लिखा जाए तब उसको अदब कहा जा सकता है। तो अब समझते हैं कि अदब में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है। सबसे पहला बात तो अदब में फ़िक्र और फ़न होना चाहिए। अदब में फ़िक्र और फ़न होना चाहिए। जिस चीज़ के बारे में आप लोग लिख रहे हैं उसके बारे में आप लोगों को पूरी मालूमात रहनी चाहिए। फ़िक्र होना चाहिए और फ़न यानी कि आर्ट होनी चाहिए, कला रहनी चाहिए अदब को लिखने की, ठीक है। और उर्दू कवायद की पाबंदी रहनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। फ़िक्र व फ़न तो ये सबसे पहला मतलब पॉइंट है, ये ये तो रहना ही चाहिए। उसके साथ साथ उर्दू कवायद की पाबंदी रहनी चाहिए, मतलब उर्दू कवायद की एक भी गलती नहीं होनी चाहिए। उर्दू कवायद को हंड्रेड परसेंट फॉलो किया रहना चाहिए जो भी आप लोग लिख रहे हैं उसमें, ठीक है। और दूसरा लफ्ज़, लफ्ज़ की कमी ना हो, आप लोगों के पास लफ्ज़ों की भंडार हो तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप अपने ख़यालात को ज़ाहिर कर पाएंगे। अगर आप लोगों के पास लफ्ज़ की कमी रहेगी तो आप अपने ख़यालात को ज़ाहिर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप लोगों के पास लफ्ज़ों की भंडार हो। चौथा पॉइंट ये है कि पूरी जानकारी, जिस भी टॉपिक के बारे में आप लोग लिख रहे हैं उसके बारे में पूरी जानकारी आप लोग को पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके साथ साथ जब आप लिख कर तैयार कर दें, ठीक है, जिस भी टॉपिक के बारे में आप लोग लिख रहे हैं उसके बारे में लिख कर जब आप लोग कंप्लीट तैयार कर दें, फ़िक्र फ़न भी डाल दिए हैं, उर्दू कवायद भी है और उसके बाद से लफ्ज़ की भंडार है, मतलब बहुत ही अच्छे अच्छे लफ्ज़ों का आप लोग इस्तेमाल किए हैं, सुंदर सुंदर लफ्ज़ों का इस्तेमाल किए हैं और पूरी जानकारी जितना भी आप लोग को पता था सब लिख कर तैयार कर दिए हैं। जब लिख कर तैयार कर दिए और उस लिखे हुए को अगर कोई इंसान पढ़े, पढ़ने वाले को कहते हैं कारी, तो जब कारी पढ़े ना तो कारी को पढ़ने के बाद अंदर से सुरूर और सादगी का एहसास होना चाहिए। मतलब जो इंसान, जो भी कारी पढ़ रहा है उसको पढ़ने के बाद ऐसा लगना चाहिए कि वाह क्या लिखा गया है, मतलब वाकई में लिखा गया है। मतलब अंदर से उसको सुरूर और सादगी का एहसास होना चाहिए कि वाकई में क्या लिखा गया है, बहुत कुछ सीखने को मिला ये पढ़कर। तो इस तरह कारी को भी, जो पढ़ने वाला है उसको भी एक नयापन महसूस हो, उसको भी सुरूर महसूस हो कि वाकई में क्या ज़बरदस्त तरीके से लिखा गया है। तब तब आप उस लिखे हुए को बोलेंगे क्या, अदब। तो ये अदब के कुछ नियम हैं, अगर इसको फॉलो करते हुए कोई भी कुछ भी इंसान, कोई भी इंसान कुछ भी लिख रहा है तो उसको अदब कह सकते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोग को समझ में आया होगा पूरा चैप्टर। इस Adab ki pahchan नाम के चैप्टर में जो भी बातें बताई गई है ना, सारी सारी बातों को मैं एनालिसिस करके आप लोग को बता दी और कुछ नहीं है आप लोगों के चैप्टर में, बस इतना ही बातें बताई गई है। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा।
हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। और बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई ना, अगर समझ में आया है, हर एक एक पॉइंट चैप्टर समझ में आया है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी के बारे में सारा डिटेल्स मैं आप लोगों को बताई, पूरा चैप्टर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है, और उसके साथ साथ वीडियो को फटाफट लाइक कर दें। क्या आप लोग इस वीडियो को अब अपने पास ही रखेंगे, मतलब कि बस ख़त्म हो गया वीडियो का एंड हो गया तो अब रख देंगे मोबाइल? दूसरों के पास भी शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोगों का भला हो, सभी लोग इस वीडियो को देखकर लाभ उठा सके, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए, उससे होगा ये कि मेरे रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।